भगवान Buddha का जो शिक्षा है उसको समझने के लिए आप एक गंदा पानी का उदाहरण ले सकता है। एक बोतल में आप थोड़ा सा गंदा पानी रख दें और उसको शेक करते जाएं और उसमें गंदगी डालते जाएं, वो कभी साफ़ नहीं होगा। तो साफ़ नहीं होगा तो हम उसके पीछे जो क्या चीज़ है उसको देख नहीं पाएंगे। ऐसा अपना मन भी हमेशा जो इंद्रिय सुख में आसक्त रह करके बाहर का बहुत कुछ काम कर करके अपना मन में हमेशा शेकिंग हो रहा है। इसका मतलब जो पांचों इंद्रियों से संबंधित विषय आ रहा है तो मन बिल्कुल वो कलंकित होते जा रहा है, वो सेटल नहीं होता, उसका गंदगी साफ नहीं होता है। तो इसलिए भगवान बोलता है भिक्षुओं को वन में जाओ, अरण्य में जाओ, वहाँ पे कहीं कुछ भी मत करो, सिर्फ भिक्षा ले, एक जगह में बैठो और इसको सेटल करो। तो ऐसा सेटल करेगा तो मन में जो कलंक है वो बिल्कुल नीचे जो बैठ जाएगा, क्योंकि बाहर से कुछ नहीं आ रहा, तो अपने आप जो भीतर का जो है ख़त्म हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद जो सच्चाई हमको सामने आएगा। तो सारा कुछ सेटल करने का मामला है।